Hello friends, welcome back to the another video. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं U P S C Union Public Service Commission का। अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं सिविल सर्विस प्री एग्जामिनेशन दो हज़ार चौबीस का और आपको फॉर्म में फ़ोटोग्राफ सिग्नेचर अपलोड करने में दिक्कत हो रहा है, प्रॉब्लम हो रहा है, तो कैसे फ़ोटोग्राफ एंड सिग्नेचर को अपलोड करना है, कैसे आपको इसका विड्थ और हाइट आपको सेट करना है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दिया जाएगा ताकि आप आसानी से फॉर्म में फ़ोटोग्राफ एंड सिग्नेचर बिना किसी मिस्टेक के अपलोड कर पाएंगे। साथ ही इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे छोटे से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल में नहीं हुए तो चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर कर दें ताकि आने वाले जो भी अपडेट होंगे वो आपको मिल जाएगा। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप कितना भी कोशिश कर लें, अगर आप इस डायमेंशन में फ़ोटो का आप विड्थ और हाइट आप सेट नहीं करेंगे तो आपका जो फ़ोटो और सिग्नेचर होता है वो आपका कभी भी अपलोड नहीं होगा। इसीलिए आपको ये वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच करना है, आपको देखना है कि कैसे आपको इसका डायमेंशन सेट करना है, इसके बाद ही आपको अपलोड करना है। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो फोटो होता है वो आपका जे पी जी फॉर्मेट में होना चाहिए, जो कि आपका पिक्सल दिया गया है। अगर आप पिक्सल सेट करना चाहेंगे तो एक सौ पचास और एक सौ पचास इसका जो विड्थ और हाइट होता है वो आपको सेट करना होगा। और अगर आप इसका जो हाइट और विड्थ होता है वो आप सेट करना चाहते हैं हज़ार हज़ार के बीच में, तो आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। ये दोनों डायमेंशन में से कोई भी डायमेंशन में आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। ऐसे ही देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो सिग्नेचर का जो पिक्सल होता है, सिग्नेचर का जो पिक्सल होता है वो आपको दिया गया है। सिग्नेचर का आपका रहना चाहिए तीन सौ पचास और तीन सौ पचास के बीच में इसका पिक्सल रहना चाहिए। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसका जो पिक्सल होता है आपका यही डायमेंशन में सेट करना है, आपका एक सौ पचास या एक सौ पचास या आप यहाँ पे तीन सौ पचास या तीन सौ पचास के बीच में आपको सिग्नेचर का जो पिक्सल होता है वो आपको सेट करना होता है। यहाँ पे कुछ और भी बातें बताया गया है, इसको आपको क्या करना है, रीड कर लेना है कि आपका जो तस्वीर होता है वो आपका कैसे होना चाहिए। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो आपका जो एक्सेप्टेबल जो फोटो होता है वो आपका कैसे रहेगा आपको यहाँ पे बताया गया है। आपका जो फोटो होता है कुछ इस टाइप से आपका जो फोटो होता है वो आपका रहना चाहिए। आपका जो फेस होता है क्लियर रहना चाहिए, बाल आपका कटना नहीं चाहिए, कान आपका कटना नहीं चाहिए। आपका जो फेस होता है कुछ इस टाइप से यहाँ पे आपका फोटो रहना चाहिए, ना कि आपका इस टाइप से यहाँ पे जैसे दिया गया है ऐसे आपका जो फोटो होता है वो आपका नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। आपका जो फोटो और सिग्नेचर होता है आपका रिजेक्ट हो जाएगा, आपका फॉर्म ही क्या होगा, रिजेक्ट हो जाएगा। अगर देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो नाम होता है और आपको डेट ऑफ फोटो होता है वो आपको मेंशन करना है। आपका जो फोटो होता है इसके नीचे आपको डेट ऑफ जो फोटो होता है और आपका जो डेट ऑफ नाम और आपका जो डेट ऑफ जो फोटो होता है आपको मेंशन करना होगा, जैसे यहाँ पे आपको दिया गया है। सबसे पहले आपको डेट मेंशन करना है, मंथ, इसके बाद आपका जो ईयर होता है डेट फोटो का वो आपको मेंशन करना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे जो भी यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया गया है इसको आपको रीड कर लेना है। अब चलिए फ्रेंड्स, मैं आप फोटोग्राफ सिग्नेचर को रिसाइज करके दिखाता हूँ, इसके बाद मैं आप लोगों को अपलोड करके भी दिखाऊँगा।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमको फोटोग्राफ और सिग्नेचर को रिसाइज करने के लिए एक एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ने वाला है जो कि आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। अगर आप लैपटॉप या पीसी का यूज़ करके रिसाइज करना चाहते हो तो आप रिसाइज कर सकते हो। मैं यहाँ पे आपको मोबाइल से रिसाइज करके दिखा रहा हूँ। रिसाइज करने का जो तरीका होता है वो आपका सेम रहना है। कहीं भी आप रिसाइज करें, लैपटॉप, पीसी या किसी भी अदर डिवाइस या किसी एप्लीकेशन या किसी भी सॉफ्टवेयर से आप यहाँ पे रिसाइज करें, बस आपका जो होता है आपका साइज़ जो विड्थ और हाइट होता है वो आपका सेम रहना चाहिए। तो सिंपली मैं इस वाले एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम इस वाले एप्लीकेशन को जैसे ओपन कर लेते हैं तो हमको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना होगा उस वाले फोटो को जिस फोटो को आप अपलोड करना चाहते हैं। तो सिंपल यहाँ पे मैं कोई भी एक रैंडम जो फोटो होता है यहाँ पे ले लेता हूँ आपको बताने के लिए। तो सिंपली देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस वाले फोटो को यहाँ पे ले लिया है। कुछ इस टाइप से आपका फोटो रहना चाहिए। फोटो में आपका जो नाम होता है और आपका डेट ऑफ फोटो, जो भी डेट का जो फोटो होता है वो आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप से मैंशन करना है। नाम और आपका जो भी डेट ऑफ फोटो होता है मैंशन कर देना है। और आपका जो फोटो होता है कुछ इस टाइप से आपका जो फोटो होता है वो आपका रहना चाहिए। यहाँ पे मैं डेमो मात्र के लिए बता रहा हूँ आपको कैसे यहाँ पे फोटोग्राफ अपलोड करना है। आपका जो भी एक्चुअल जो फोटो होगा वही आपको अपलोड करना है। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको रिसाइज करने के लिए आप यहाँ पे रिसाइज में क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको ऊपर के स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको रेजोल्यूशन एंड फाइल साइज में आपको आ जाना है, कस्टम में क्लिक करना है। Then यहाँ पे इसका जो डायमेंशन होता है वो आपको सेट करना होगा। डायमेंशन आपको यहाँ पे हज़ार हज़ार के बीच में आपको रखना है। तो सिंपल यहाँ पे जैसे बोला गया है वैसे ही आपको यहाँ पे रिसाइज करना है। सिंपली हज़ार हज़ार के बी में आपको हज़ार हज़ार यहाँ पे इसका जो विड्थ और हाइट होता है वो आपको सेट करना है। के बी की बात करें तो हम यहाँ पे तीन सौ के बी से हम ज़्यादा में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपल यहाँ पे मैं सौ के बी में कन्वर्ट कर लेता हूँ। तो कुछ इस टाइप से आपको यहाँ पे कन्वर्ट करना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं फिर से बता दे रहा हूँ, ये इसका विड्थ है, ये इसका हाइट है, ये इसका फाइल का साइज़ है। यहाँ पे आपको के बी में टिक करना है। Then यहाँ पे आपको ओके में क्लिक करना है। इसके बाद आपको फोटो का जो होता है यहाँ पे सेलेक्ट करना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा जो फोटो होता है वो हमारा रिसाइज हो चुका है। यहाँ पे विड्थ और हाइट यहाँ पे देख सकते हैं हज़ार हज़ार के मतलब विड्थ और हाइट यहाँ पे सेट हो चुका है। फाइल का जो साइज होता है थोड़ा बहुत यहाँ पे कम या ज़्यादा होगा, इससे कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं होगा। Then यहाँ पे आपको अपलोड या आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले गैलरी ऑप्शन में जाना है और आपको अपलोड में क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पे अपलोड में क्लिक करेंगे आपका जो फोटो होता है वो आपका अपलोड हो जाएगा आपका गैलरी में। ऐसे ही देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम रिसाइज करके दिखा रहे हैं सिग्नेचर को भी। तो जो भी आपका सिग्नेचर होता है वो सिग्नेचर आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको रिसाइज में जाना है। Then यहाँ पे आपको ऊपर के स्क्रॉल करना है, रेजोल्यूशन एंड फाइल साइज में आ जाना है। इसके बाद आपको सबसे पहले इसका जो विड्थ होता है वो आपको सेट करना है। तो आपको कुछ इस टाइप से इसका विड्थ और हाइट आपको सेट कर लेना है, जैसे बोला गया है वैसे ही विड्थ और हाइट आपको सेट करना है। फाइल का जो साइज होता है अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको सेट कर लेना है। तो सिंपल यहाँ पे मैं पचास के बी में यहाँ पे मैं सेट कर लेता हूँ। Then यहाँ पे के बी में रहेगा, ओके क्लिक कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा जो फोटोग्राफ और सिग्नेचर होता है वो हमारा यहाँ पे रिसाइज हो चुका है। सबसे पहले मैंने इसको बैक कर दिया, तो फिर से यहाँ पे मैं रिसाइज कर लेता हूँ ताकि कोई भी दिक्कत आप लोगों को ना हो। इस इस टाइप से आपको क्या करना है, रिसाइज करना है, ओके में क्लिक करना है, सिग्नेचर को सेलेक्ट करना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा जो सिग्नेचर होता है वो भी हमारा रिसाइज हो चुका है। कुछ इस टाइप से आपको सिग्नेचर करना है। Then यहाँ पे आपको आ जाना है यहाँ पे आपको गैलरी ऑप्शन में और आपको यहाँ पे अपलोड कर लेना है आपका गैलरी में। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो फोटोग्राफ और सिग्नेचर जो मैंने रिसाइज किया है वो हमारे गैलरी में आ चुका है। अब चलिए मैं आप लोगों को अपलोड करके दिखाता हूँ। सबसे पहले यहाँ से मैं बैक हो जाता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड सेक्शन में आ चुके हैं। सबसे पहले फोटोग्राफ अपलोड करने के लिए आप यहाँ पे चूज़ फाइल में क्लिक करेंगे। फाइल को आपको सेलेक्ट करना है। जिस भी फाइल में आपने फोटोग्राफ और सिग्नेचर को रखे होंगे उस वाले फाइल को आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको अपलोड कर देना है। ऐसे आपको सेलेक्ट कर लेना है आपका जो सिग्नेचर होता है। तो सिंपल यहाँ पे मैं फोटोग्राफ और सिग्नेचर को सेलेक्ट करके यहाँ पे अपलोड इमेजेस में आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप यहाँ पे अपलोड इमेजेस में आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका जो फोटोग्राफ और जो सिग्नेचर होता है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कुछ इस टाइप से। अगर आपको चेंजेस वगैरह करना है तो आप यहाँ से चेंजेस कर सकते हैं फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको कंटिन्यू का एक बटन मिलता है। सिंपली आप यहाँ पे कंटिन्यू में क्लिक कर देंगे। तो इस प्रकार जानकारी है दोस्तों। I hope आप लोगों को पसंद आया होगा ये वीडियो। कैसे आपको यूपीएससी में यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन में सिविल सर्विसेज प्री एग्जामिनेशन दो हज़ार चौबीस का अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो आपको कैसे photograph and signature upload करना है, पूरी जानकारी मैंने आपको देने की कोशिश किया है। अगर आपको जानकारी पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक।